तो फाइनली बच्चों सेट एक, सेट बी का पूरा सॉल्यूशन तुम्हारा डाल दिया है। सेट बी की कुछ अगर तुमने वीडियो नहीं देखी तो जाकर फटाफट से देखो, ठीक है, इसी के नीचे होगी। और अब आया है ये सेट ए फुल सॉल्यूशन के साथ, देख सकते हो यहाँ पर पूरा सॉल्यूशन तुम लोगों का बन चुका है, ठीक है। अब टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इस वीडियो को देखने के बाद तुम लोगों को और कहीं पर भी ना तो यूट्यूब पर जाना पड़ेगा, फुल सॉल्यूशन के साथ तुम सभी को यहाँ हर एक चीज मिल जाएगी, ठीक है। चलो तो बात कर लेते हैं अपना पहला क्वेश्चन, हाइड्रिया में किस प्रकार का परागण होता है? हाइड्रिया में किस प्रकार का परागण होता है? तो यहाँ पर हो जाएगा कीट परागण, ठीक है। क्या आंसर आ जाएगा? कीट परागण आंसर आ जाएगा, ठीक है। क्या आंसर आ जाएगा? कीट परागण। इसमें बहुपरागण और कीट परागण में थोड़ा सा कंफ्यूजन है तो वो आप देख लेना, ठीक है। कितने कितने द्वितीयक शुक्र कोशिका में 200 शुक्राणु बनेंगे? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 50, ठीक है। कितने में बनेंगे? तो वो आंसर हो जाएगा हमारा 50। आईवीएफ में स्थानांतरित किया जाता है, आईवीएफ में स्थानांतरित किया जाता है किसको? युग्मक से गर्भाशय को, युग्मक से किसको? गर्भाशय को, ठीक है। ये आंसर हो जाएगा अपना सा वाला, युग्मक से गर्भाशय को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुषों में बंधकरण की विधि है, जो पुरुषों में बंधकरण की विधि है तो उसका आंसर हो जाएगा बैक्टो, बैक्सोटॉमी। क्या आंसर हो जाएगा बच्चों? बैक्सेटॉमी, ठीक है। यहाँ पर ये रहा आ वाला, ठीक है, इसका हो जाएगा आंसर बैक्सेटॉमी। निम्नांकित में से कौन संचारित रोग है, मतलब इनमें से यौन संचारित रोग कौन सा है, ठीक है। यौन संचारित रोग बताना है तो पांचवें वाले का आंसर हो जाएगा एसटीडी, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा? एसटीडी, इसका भी आ वाला आंसर है। मेंडल ने अपने प्रयोगों, मतलब किस पौधे पर अपने प्रयोग किया था, तो वो तो सभी को पता होगा, मटर पर, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फॉरेंसिक विज्ञान प्रयोगशाला में अपराधियों की पहचान के लिए जैव तकनीक का प्रयोग किया जाता है, तो वो है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। सीआईडी में देखा होगा फिंगरप्रिंटिंग लेते हैं, है ना, डीएनए और फिर यहाँ पर फिंगरप्रिंटिंग कर लेना, ठीक है, F I N G E R N G, ठीक है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। डीएनए द्विगुणन के एंजाइम की मुख्य भूमिका रहती है, तो कौन सी रहती है? वो हो जाएगी डीएनए पॉलीमरीज, ठीक है। सेम इसका आंसर है डीएनए पॉलीमरीज, ये आंसर तुम लोगों का लिखा है, यहाँ से कॉपी कर लेना, ठीक है। चलो इसके बाद हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, डीएनए द्विगुणन, ये तो हो गया, दूसरा भी हो गया, ठीक है। चलो यहाँ पर देखो, चार्ल्स चार्ल्स डार्विन ने जहाज पर विश्व भ्रमण किया, तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर, सॉरी इसका आंसर हो जाएगा एच एम एस बीगल, ठीक है। किस पर किया था? एच एम एस बीगल पर किया था, ठीक है। इसके बाद इसी का जो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है, चम चमगादड़ में पंख व व्हेल में फ्लीगर अंग है, तो उसका आंसर हो जाएगा हमारा कौन सा हो जाएगा हमारा, समजात, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा समजात, ठीक है। उसके बाद मनुष्य की यहाँ पर लिखा है घनीभूत पूंजी कवि है, तो यहाँ है चिंपांजी, जो मतलब मनुष्य का पहले का वो था तो वो कौन थे, चिंपांजी, ठीक है। जीवाश्म सामान्यतः कटानों में पाए जाते हैं, तो वो है अग्नाशय चट्टानों में, ठीक है, अग्नाशय चट्टानों में। उसके बाद आ जाते हैं सत्य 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 में तुम लोग देख लो, हेपेटाइटिस रोग विषाणु के द्वारा फैलता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पर देख लेते हैं। देखो मैं तुम्हें यहाँ पर बता देता हूँ दूसरा और पांचवा वाला सत्य, ठीक है। तो अभी अपन लोग यहाँ पर देख लेते हैं, हेपेटाइटिस रोग विषाणु के द्वारा फैलता है, तो ये तो सत्य है, ठीक है। दूसरा और पांचवा सत्य था ना, तो इंटरफेरॉन विषाणुरोधी प्रोटीन होता है, तो ये असत्य हो जाएगा, ठीक है। निडल परीक्षण टाइफाइड की जांच के लिए किया जाता है, तो हाँ किया जाता है। सूक्ष्म जीवी सर्वव्यापी होती हैं तथा वह अलग अलग आकार में पाए जाते हैं, तो हाँ ठीक है, ये भी सही है। जीवाणु भूसी एक प्रकार एक विषाणु होता है जो जीवाणु का भक्षण करता है, तो ये असत्य हो जाएगा। बाकी दो या दो से अधिक डीएनए खंडों को जोड़ने के लिए डीएनए लाइगेज नामक एंजाइम का उपयोग होता है, तो हाँ ये राइट है, ठीक है। अब बात करते हैं मैचिंग की, तो मैचिंग एंटीबायोटिक, फिर उसके बाद इम्यूनिन, फिर दस परसेंट, फिर जीवाणु एवं कवक, फिर चीता, तो इसका आंसर हमारे ये हो जाएंगे, ठीक है। मैं तुम्हें यहाँ पर बता देता हूँ, ये सही जोड़ियों के आंसर हो जाएंगे, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन ये वाला ऊर्जा प्रवाह, ये लो, ठीक है। ये रहे इसके तुम्हारे सही जोड़ियों के आंसर, ये किसके रहे तुम्हारे, ये देख लो सही जोड़ियों के आंसर, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले सकते हो तुम लोग, ठीक है। दो पॉलीमराइड श्रृंखला, प्रतिरक्षी तंत्र, ऊर्जा प्रवाह, अपघटककर्ता और तृतीय उपभोक्ता, ठीक है ना। अब बात करते हैं, ये यहाँ पर दो वो वो इस PDF को नहीं देखो तुम लोग, ठीक है, इस वाले को देख लो, यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लो, है ना। चलो अब इसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं एक वाक्य, पारिस्थितिक तंत्र की मूल इकाई का नाम बताना है। बहुत सी खाद्य श्रृंखलाओं में आपस में जुड़ने के कारण बनने वाली संरचना का नाम लिखना है। पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटक वाले भाग अपना भोजन एक दूसरे के किस प्रकार प्राप्त करते हैं। जलीय परितंत्रों में उत्पादकता के नियत सीमाकारी कारक के रूप में काम करने वाले कारक का नाम लिखना है। जैव भार का उल्टा पिरामिड किस परितंत्र में पाया जाता है वो बताना है, ठीक है। तो इसके आंसर हमारे ये रहे, ये रहे, ठीक है। पहला है आंसर हमारा उत्पादक, ठीक है, क्या है उत्पादक। दूसरा है अपरद खाद्य श्रृंखला। तीसरा है परितांत्रिक तंत्र के प्रमुख घटन अपने भोजन के लिए एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, अतः यह अपना भोजन एक दूसरे घटक को अपना आहार बना कर प्राप्त करते हैं। जिस प्रकार से यहाँ पर लिखा हुआ है आपको उसी प्रकार से अपना सॉल्यूशन लिखना है, ठीक है। चौथा वाला हो जाएगा अपना प्रकाश, पांचवा वाला हो जाएगा समुद्र, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर अपना ये कंप्लीट होता है। अब बात करते हैं यहाँ पर कितने मार्क्स की, two marks, three marks and four marks, तो इनका भी सॉल्यूशन है, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या है, आस आसंगजनन यानी कि एपोमेसाइस क्या है और स्वपरागण के दो महत्व लिखिए। तो ये जो क्वेश्चन है ना, स्वपरागण और परपरागण, इससे रिलेटेड ये स्वपरागण वाला क्वेश्चन आपका सेट बी में भी था और सेट ए में भी है, है ना। फिर है बेनीमीडिया में परागण को समझाइए, फिर टैप टेपिटम में कोई दो महत्व लिखिए। अपसारी जैव विकास क्या है और मटर के जीवन में उत्पत्ति में होने वाले कौन कौन सी गैसों किस अनुपात में फ्लाक्स हैं, ठीक है। इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा यहाँ पर नौवां, जन्मजात एवं अर्जित प्रतिरोधों में दो अंतर लिखिए। जो जन्मजात होते हैं ना, जो जो जन्म से ही यानी मतलब पिता के उससे होते हैं, ठीक है। फिर इसी के अथवा में है, एक शैक्षणिक भ्रमण के दौरान एक विद्यार्थी को अचानक श्वास लेने में परेशानी होती है तथा वह बहुत अधिक छींकने लगता है। इस प्रकार की अनुक्रिया का नाम लिखिए तथा समझाइए कि यह किस कारण से हुआ। मतलब एक शैक्षणिक भ्रमण के दौरान एक जो विद्यार्थी होता है, एक बच्चा होता है, उसको अचानक से सांस लेने में दिक्कत होने लगती है और वो छींकने लगता है, तो ये किस क्रिया, किस अनुक्रिया के कारण होने लगा था। फिर पॉलीड्रोमिक डीएनए से आप क्या समझते हैं, इसी के अथवा में है जैव प्रौद्योगिकी प्रयासों में जीव जीवग्न की भूमिका बताइए, ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है। दोनों इजी है, डीएनए पॉलीमर पॉलीड्रोमिक वाला कर सकते हो आप, ठीक है। सकल प्राथमिक उत्पादक के बारे में लिखना है, नहीं तो घास के मैदान परितंत्र के खाद जाल का रेखा चित्र बनाना है, तो दोनों भी इजी हैं। चित्र में आपको थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, ठीक है, थोड़ा सा लगेगा अगर अच्छे से बनाओगे। किसी परितंत्र में पाए जाने वाले आदर्श पिरामिड का नाम लिखना है, इसके तीसरे पोषण तत्व तक बनाए तथा इनके स्तरों के नाम लिखना है। ये ऊपर वाला ज़्यादा इजी है, नीचे वाला थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, ठीक है। प्लेसेंटा के कोई तीन कार्य लिखने हैं, पहले प्लेसेंटा के कार्य डालना, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, ऐसे करके तीन कार्य कंप्लीट कर देने हैं, ठीक है ना। पूर्व विकसित यानी कि परिपक्व मानव शुक्राणु का चित्र बनाना है, इनके तीन भागों का नामांकित चित्र उनके द्वारा बनाना है, तो इसका ज़्यादा कठिन नहीं है, ऐसे ऐसे है, है ना। तो मतलब जो परिपक्व मानव शुक्राणु का चित्र होता है, है ना, ज़्यादा ऐसे तुमने देखा होगा, है ना, तो उसी में उसी के तीन फॉर्म ऑफ भाग बना देने हैं और कंप्लीट है, ठीक है। डीएनए रिप्लिकेशन में अर्घ संग्रही विधि का वर्णन करना है, नहीं तो मानव जीनोम में कोई तीन विशेषताएं बतानी है, तो ये कर लेना, लिखना मानव मानव जीनोम की विशेषताएं, फिर हेडिंग डाल देना first point, second point, third point, ठीक है। मानव शरीर और समाज में अल्कोहल के प्रयोगों का वर्णन करना है। मानव शरीर एवं समाज में अल्कोहल यानी कि शराब के प्रयोगों का वर्णन करना है, नहीं तो एल्कोलाइड, ओपोइड या कैनोबिलिस के बारे में अपन को लिखना है। तो ये थोड़ा सा अपन को माइंडेड क्वेश्चन है, थोड़ा ज़्यादा लिखना पड़ेगा इसमें। संवाहक क्या है, वाहक के कोई दो लक्षण लिखिए, नहीं तो एम एक्सो न्यूक्लियज एवं एंडो न्यूक्लियज में तीन अंतर लिखना है, तो ये अंतर वाला क्वेश्चन ज़्यादा सही पड़ता है, इसमें नंबर एग्जैक्ट मिल जाते हैं। एसटीआई क्या है, प्रमुख एसटीआई कौन से हैं, नामनांकित इसके नाम अगर याद होंगे तो बढ़िया बात है यार, ये ज़्यादा सही है। नाम देखो तुम्हें याद तो होंगे, ये तो कंफर्म है। गिफ्ट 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 का गिफ्ट का, आर्ट का, आईएमएफ का, आईयूडी का, एमटीपी का, तो ये कर लेना, इनमें ज़्यादा तुम्हें नंबर मिल जाएंगे, हर दो नाम पर एक नंबर मिल जाएगा, ठीक है। चलो, मनुष्य का लिंग निर्धारण की क्रिया को समझाना है, मेंडल की सफलता के कोई चार कारण लिखना है, तो ये लिख देना, मेंडल की सफलता के चार कारण, नंबर अच्छे से मिलेंगे, ठीक है। उन्नीस क्वेश्चन है, मृदा की उर्वरकता बढ़ाने के लिए जैव उर्वरक रासायनिक उर्वरक के किस प्रकार बेहतर है समझाइए, अथवा रोजमर्रा के जीवन में बायोगैस किस प्रकार महत्वपूर्ण है, अपना मत चार बिंदुओं में दीजिए, तो इसमें ज़्यादा नंबर मिलेंगे तुम्हें, ठीक है। परजीवी जीवाणु, और तुम इसको ज़्यादा अच्छे से लिख भी सकते हो। परजीवी जीवाणु क्या है, किसी एक उदाहरण द्वारा सचित्र वर्णन कीजिए। आरएनए अंतरिक्षण विधि क्या है, एक विधि दो उपयोग लिखिए, तो ये कर लेना क्योंकि चित्र का आधा नंबर मिल जाएगा, आधा थ्योरी का। होप सो ये वीडियो तुम लोगों को पसंद आई होगी, क्योंकि मुझसे जितना हो सका मैंने किया, ठीक है। बाकी लाइक चैनल सब्सक्राइब जरूर करके जाना आगे के पेपर्स के लिए, केमिस्ट्री का भी आने वाला है, ठीक है। Thank you so much.